अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Butter Chicken Ki Recipe लेकर आई हूँ। बिल्कुल Restaurant Style हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे और इसका मसाला इतना मज़ेदार का क्रीमी टेक्सचर बनकर तैयार होगा, आप उंगलियों से चाट चाट कर खाने वाले हैं। अगर आज का तरीका आपको पता चल जाएगा किस तरह से आप Butter Chicken बना सकते हैं बिल्कुल Restaurant Style, आप बाज़ार से बिल्कुल भी खरीद कर नहीं खाना चाहोगे, क्योंकि बहुत ही मज़ेदार का क्रीमी टेक्सचर वाला Butter Chicken बनकर तैयार होने वाला है, वो भी आसान तरीके से। तो चलिए मज़ेदार का Butter Chicken Ki Recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। Butter Chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सात सौ ग्राम चिकन ले लिया है, जिसे पानी से साफ़ करके मैंने छलनी पर रखा हुआ था। अब मैं यहाँ पर सभी मसाले डालते जाऊँगी, आप लोग देखते चलिए। सबसे पहले हमें यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। इसी के साथ डेढ़ सौ ग्राम मैंने दही लिया है, दही यहाँ पर डाल दूंगी। ज़्यादा पतला दही नहीं लेना है, गाढ़ा दही लीजिए। दो चम्मच हमें यहाँ पर नींबू का रस ऐड कर देना है। इसी के साथ हमें यहाँ पर एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लेना है लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लेना है धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच लेना है नमक, नमक हम बाद में भी इस्तेमाल करेंगे। आधी चम्मच लेना है कसूरी मेथी, थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल देती हूँ। सबसे आखिर में एक चम्मच हमें डाल देना है देसी घी। अब हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, यानी मैरिनेट कर लेंगे हम चिकन को। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छी तरह से चिकन को मैरिनेट कर लिया है। अब मैं इसे दो घंटे के लिए रख लूँगी फ्रीज़ में। अगर आपके पास टाइम नहीं है, सिर्फ आप इसे आधे घंटे से या फिर पंद्रह मिनट भी रख सकते हैं रेस्ट पर, लेकिन मैं इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रख लेती हूँ। दो घंटे के बाद मैंने कढ़ाई में अब डाल देती हूँ दो बड़ी साइज़ का प्याज, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। हम यहाँ पर ग्रेवी का तैयारी कर रहे हैं। अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी चार बड़े साइज़ का टमाटर, जिसे हमने रफली चॉप कर लिया है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है छः से सात हरी मिर्च। कुछ हरी मिर्च इस तरह से लाल कलर हो चुका है। कुछ खड़े मसाले डालेंगे, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, चार छोटी इलायची और साथ ही हाफ इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच काली मिर्च, छोटा सा जायत्री, छः से सात लौंग। सभी खड़े मसालों को हमें यहाँ पर डाल देना है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल देती हूँ नमक, एक छोटी चम्मच के करीब, और साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे हाफ ग्लास के करीब पानी। टमाटर पानी छोड़ेगा, ज़्यादा हमें यहाँ पर पानी नहीं डालना है। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर तीस के करीब डाल देती हूँ काजू, यानी ग्राम में अगर देखें तो यहाँ पर बीस से पच्चीस ग्राम के करीब आपको काजू लेना है। अब हमें क्या करना है, हाई मीडियम फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही टमाटर और प्याज इस तरह से सॉफ्ट हो जाएगा, अब हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ कर लेना है और हम इसे थोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद हम इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हमें ग्राइंडर जार पर डाल देना है और बिल्कुल बिना पानी डाले इसका पेस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए पेस्ट बिल्कुल तैयार है, तो इसे मैं साइड कर लेती हूँ। और एक पैन पर अब मैं डाल देती हूँ हाफ कप रिफाइंड ऑयल। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमने जो चिकन को मैरिनेट करके रखा हुआ था, एक एक करते हुए चिकन के पीसेस को हमें यहाँ पर ऐड कर देना है।
हमें इसे पूरी तरह से फ्राई कर लेना है, यानी इसका कच्चापन नहीं रखेंगे। बीस से पच्चीस मिनट के लिए हम इसे बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पर उलट पुलट करते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, यानी हमें चिकन को अच्छी तरह से पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, इसे तेल से निकाल दूँगी और उसके बाद हमें क्या करना है, इसे ग्रिल करना है। इसी तरह से सभी चिकन को हम पहले फ्राई कर लेंगे, फिर उसके बाद हमें क्या करना है, इसे ग्रिल करना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर मैंने इस तरह से जाली रख लिया है। अब मैं यहाँ पर चिकन को उलट पुलट करते हुए हाई फ्लेम पर इसे इस तरह से ग्रिल कर लूँगी। जैसे इस तरह से तंदूर जैसा मार्क आ जाएगा, हमें चिकन को बाहर निकाल देना है। तो यहाँ पर देखिए सभी चिकन को मैंने इस तरह से ग्रिल कर लिया है। आप देख सकते हैं कलर कितना खूबसूरत आया है, जैसे कि हमने इसे तंदूर पर तैयार किया है। तो यहाँ पर जो है ना हमारा चिकन अच्छी तरह से ग्रिल्ड हो चुका है। अब मैं इसे साइड कर लेती हूँ। तो चलिए अब हमें क्या करना है, सबसे आखिर में Butter Chicken का ग्रेवी तैयार करना है, जिसके लिए मैंने हाफ कप रिफाइंड ऑयल और पच्चीस ग्राम बटर ले लिया है। आप चाहें तो सिंपल सा बटर से भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर तेल और बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। कुछ खड़े मसाले डालेंगे, दो छोटी इलायची, हाफ इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच लेना है आठ से दस काली मिर्च और साथ ही छः से सात लौंग। सभी खड़े मसालों को मैंने यहाँ पर डाल दिया है। कुछ देर के लिए इसे चड़कने के लिए छोड़ देंगे ताकि इन सभी का एरोमा आ जाए। उसके बाद हमें यहाँ पर एक चम्मच डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे हमें दो मिनट के लिए खड़े मसालों के साथ पका लेना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए। यहाँ पर देखिए हमने जो चिकन को मैरिनेट किया था कुछ मसाला बचा हुआ है, उस मसाले को मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ ही हमने जो चिकन को फ्राई किया हुआ था वहाँ पर भी थोड़ा सा तेल बचा हुआ था, अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। इसमें भी, इस तेल में भी बहुत अच्छा फ्लेवर रहता है, तो उसे ज़ाया नहीं कीजिएगा, यहाँ पर ऐड कीजिए। तो अब हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। मसाले की अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर पेस्ट ऐड करूँगी। पेस्ट को हमें क्या करना है, इस तरह से छान कर ही डालना है। अगर हम इस तरह से छान कर डालेंगे, इसमें क्या है ना, हमारा Butter Chicken का जो मसाला है, ग्रेवी है, बहुत ही मज़ेदार का स्मूथ बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं अब इसे फेंक देती हूँ क्योंकि इसमें गर्म मसाला जो हमने डाला हुआ था खड़े मसाले, उसके चंक्स है और साथ ही टमाटर का छिलका भी है, उसे हमें फेंक देना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। और साथ ही हम यहाँ पर एक चम्मच डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी, इसी के साथ एक छोटी चम्मच हमें यहाँ पर गर्म मसाला पाउडर डाल देना है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम अच्छी तरह से पकाएंगे मीडियम लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए। मसाले की अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है, चार से पाँच मिनट के लिए मैंने इसे अच्छी तरह से पका लिया है। अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे तला हुआ चिकन, फ्राइड चिकन को मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी। सभी चिकन को हम यहाँ पर डाल देंगे और मसाले के साथ हम इसे पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया बारीक काट कर डाल देती हूँ और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे हम छः से सात मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे।
तो यहाँ पर जो है ना मीडियम लो फ्लेम पर मैंने छः से सात मिनट के लिए चिकन को पका लिया है ग्रेवी के साथ। चिकन पहले ही पका हुआ है और ग्रेवी भी पहले से मैंने उसे पका लिया है। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक कप फ्रेश क्रीम। क्रीम को अच्छी तरह से फेंट कर यहाँ पर डाल दें। क्रीम डालने के बाद हम चिकन में इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ज़्यादा हमें पकाना नहीं है। स्टोव के लो फ्लेम पर सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसे पकाएंगे। उसके बाद हमारा Butter Chicken बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद अब हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है। हरा धनिया बारीक काट कर डाल दें और देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर वाला मज़ेदार का Butter Chicken बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का Butter Chicken बनेगा अगर आप मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगी, बिल्कुल Restaurant Style. आप कहें तो रेस्टोरेंट से भी कहीं ज़्यादा बेहतर टेस्टी मज़ेदार का Butter Chicken घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस रेसिपी को फॉलो करके ज़रूर बनाइए, देखिएगा आपका Butter Chicken कितना मज़ेदार का बनकर तैयार होगा। आप इस Butter Chicken को चाहें तो रुमाली रोटी के साथ खाएं, नान, पराठा, कुलचा जिसके साथ खाना चाहें खा सकते हैं, या फिर फ्राइड राइस के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का लगेगा खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Butter Chicken Ki Recipe आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।